Hello friends, welcome back to the channel Anvesha's creativity. और आज मैं बात करूंगी आपके साथ में इस खूबसूरत मुर्गा कलगी फ्लावर प्लांट के बारे में पूरी जानकारी। इसको बहुत सारे नामों से जाना जाता है, जैसे कि celosia की वैरायटी इसको बोला जाता है, मुर्गा कलगी बोला जाता है, या फिर इसको और भी कई नामों से जाना जाता है, जिसको cockscomb के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि मुर्गे की कलगी की तरह ही इसका जो फूल हो, होता है वो आता है और काफ़ी सारी वैरायटी में ये पौधा आता है। और जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये जो पौधा है ये बड़ी वाली जो इसकी वैरायटी है उसका है। और अगर आप इसको ज़मीन में लगाएंगे या फिर लगाएंगे तो बड़े गमले में लगाएंगे तो ये काफ़ी बड़ा प्लांट बन जाता है। इसी की एक डार्क वैरायटी भी आती है जो कि आप 9 से 10 इंच के गमले में आसानी से लगा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत फूल वाला ये पौधा है और बिल्कुल वेलवेट की तरह इसके जो फूल हैं वो रहते हैं और काफ़ी लंबे समय तक इसके फूल बने रहते हैं। और इसकी पत्तियां भी जो होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत रंग की है। और ये देखिए, ये जो दिखा रही हूँ मैं आपको, ये बीज यहाँ से इसके कलेक्ट किए जाते हैं। इसके बारे में मैं पूरी जानकारी आपको आगे दूंगी। तो सबसे पहले तो मैं बात करती हूँ इसके पौधे के बारे में, क्योंकि ये पौधा ऐसा है इसके बारे में बहुत सारी जानकारी आपको देनी है। इसकी पत्तियों के रंग की बात करूँ तो जैसे जैसे सर्दी ज़्यादा होती है इसकी पत्तियों का रंग बदलने लगता है। आप देख सकते हैं अभी ये बिल्कुल ग्रीन है और अब देखिए जैसे जैसे सर्दी बढ़ रही है इसकी पत्तियां जो है बीच में से ये मरून कलर की होती जाती हैं। तो ये तो इसकी पत्तियों भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत पत्तियां हो जाती हैं, तो पत्तियों का रंग भी इसका चेंज होता है और फूल तो इस पर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत निकलते हैं। इसके फूल जो अगर मैं बात करूं तो ये आता है ऑरेंज कलर में, गोल्डन येलो कलर में, या फिर ये मेजेंटा कलर। तो ये मेजेंटा कलर की वैरायटी जो है ये तो आपको हर जगह देखने के लिए मिल जाएगी। बहुत ही आसान है इसको लगाना। इसको आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं और आप इसको कटिंग के द्वारा भी ग्रो कर सकते हैं। और कटिंग से भी ग्रो करना इसका बहुत ही ज़्यादा आसान है। अगर आप इसको कटिंग से ग्रो करते हैं तो इसका सबसे अच्छा टाइम है कटिंग लगाने का कि आप इसको 15 जनवरी के बाद से अगर लगाते हैं तो आपकी ये कटिंग 100% ग्रो कर जाएगी। और अगर आप इसकी सीडलिंग कर रहे हैं तो आप इसकी सीडलिंग फरवरी में करें। तो क्या होता है, ये ट्रॉपिकल प्लांट है, आप ऐसा ना समझें कि ये सर्दियों का ही प्लांट है, ट्रॉपिकल प्लांट है तो ये बहुत ज़्यादा हमेशा चलता है। लेकिन हाँ, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, जैसे कि जून जुलाई की गर्मी होती है, तो उसमें इसको आप शेडी एरिया में रखें या फिर जहाँ पर छन करके धूप आती हो 1 से 2 घंटे की, वहाँ रखें तो ये बहुत अच्छे से चलता है और फ्लावरिंग भी करता रहता है। तो अगर मैं बात करूँ इसकी लगाने की, तो सबसे पहले मिट्टी की बात कर लेते हैं। इसको आप, जैसे कि मैंने आपको बताया, कटिंग से लगाया जा सकता है, बीज से भी लगाया जा सकता है। तो अगर आप ज़मीन में लगा रहे हैं तभी भी सेम प्रोसीजर रखें, और अगर आप इसको गमले में लगा रहे हैं तभी भी सेम तरह की मिट्टी इसकी बनाएँ। तो इसकी मिट्टी के लिए आप थर्टी परसेंट इसमें डालें गोबर खाद और थर्टी परसेंट डालेंगे कंपोस्ट खाद, तो ये बहुत अच्छी इसकी सॉइल बनेगी। तो सिक्सटी परसेंट ये हो जाएगा और आप थर्टी परसेंट इसमें डालें अपनी जो गार्डन की सॉइल होती है वो, और टेन परसेंट इसमें जो रेत होती है उसको ज़रूर मिलाएँ। चूँकि ये हैवी फीडर प्लांट है तो इसीलिए इसको खाद की थोड़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। हर दस से पंद्रह दिन के बाद में आप इसके अंदर खाद ज़रूर डालें तो आपका प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। और डार्क वैरायटी लगाएंगे तो, तो आप इसको गमले में लगा सकते हैं। डार्क वैरायटी मतलब कि दस से बारह इंच के गमले में अगर आप लगाएंगे तो डार्क वैरायटी लगा सकते हैं, तो उसकी पत्तियां बहुत ज़्यादा ग्रो नहीं होती, मतलब कि बहुत ज़्यादा घनी नहीं होती। और अगर आपने इसको ज़मीन में लगाया है फिर तो आप कोई भी वैरायटी इसको लगा सकते हैं आसानी से। तो सॉइल की तो मैंने इसकी बात कर ली, अब मैं बात करती हूँ सनलाइट की। तो सनलाइट की अगर मैं बात करूँ तो जैसे आजकल सर्दियों का मौसम है, धूप ही निकल नहीं निकल रही है, तो अगर आपकी तरफ धूप निकल रही है तो सर्दियों में तो इसको तीन से चार घंटे की या पाँच घंटे की धूप देंगे तो इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होगी। लेकिन गर्मियों में आप इसको एक से दो घंटे की धूप या तो मॉर्निंग की या फिर इवनिंग की उसमें रखें तो ये अच्छे से चलता रहेगा। पूरे साल ही चलता है ये प्लांट, बहुत ही अच्छा प्लांट है, सुंदर सुंदर रंगों वाला पौधा है ये। और खाद की मैं बात करूँ तो खाद आपको पंद्रह पंद्रह दिन में इसको देनी है, कोई भी लीफ कंपोस्ट, कंपोस्ट खाद या फिर आप इसको आ, कोई भी गोबर खाद भी दे सकते हैं, लेकिन गर्मियों में गोबर खाद ना दें तो अच्छा रहेगा। अच्छा, अब करती हूँ मैं बात इसमें वाटरिंग की। ये प्लांट जो है सबसे ज़्यादा जो ख़राब होता है वो पानी की वजह से ही ख़राब होता है। जी हाँ, इसको पानी जो है बहुत ही ज़्यादा कम मात्रा में पानी चाहिए होता है। तो जब इसकी मिट्टी सूख रही हो तो आप चेक कर लीजिए, मिट्टी चेक करने के बाद ही इसमें वाटरिंग करेंगे तो आपका प्लांट जो है वो बहुत ही अच्छे से ग्रो करता रहेगा। अच्छा, मैं इसके सीड्स की बात करूँ तो इसी के पौधे से आप इसके सीड्स कलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ही ये पौधा सूख जाता है आप देखेंगे इसके जो फूल होते हैं ना, जैसे ये आपको इतने सारे मैं फूल दिखा रही हूँ कितने सुंदर सुंदर, ये वाले देखिए, ये फूल सूख रहा है तो इसके ऊपर से बीज झड़ते हैं काफ़ी सारे, तो वो बीज आप कलेक्ट करके रख लीजिए और वो आप लगा सकते हैं। अच्छा, अगर आपको पार्क वगैरह में कहीं पे भी आसपास इसकी छोटी सी कटिंग भी मिल जाए तो आप इसकी कटिंग भी आसानी से लगा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छे से चल जाती है।
और एक चीज़ और बताऊँ कि ये पौधा इतना बढ़िया पौधा है, इसको क्या बताऊँ मैं आपको कि अगर इसके बीज खुद ब खुद झड़ते रहते हैं, जैसे जो भी पौधे के फूल सूख जाते हैं उसके बीज खुद ब खुद झड़ते रहते हैं और वहाँ से नए पौधे खुद ही तैयार होते रहते हैं। तो इसको बहुत ज़्यादा देखभाल की भी ज़रूरत नहीं है, बहुत ही ज़्यादा हार्डी प्लांट है। तो मैंने आपके साथ में धूप की बात कर ली, पानी की बात कर ली, मिट्टी की बात कर ली, बात करती हूँ इसकी जो पेस्ट की। तो जी हाँ, इसके ऊपर पेस्ट बहुत ज़्यादा अटैक करते हैं, तो पेस्ट से आपको इसके लिए बचाना होगा, क्योंकि अगर आप इसके पेस्ट का ध्यान नहीं रखेंगे तो आपका प्लांट बहुत जल्दी ख़राब हो सकता है। तो इसके लिए आप जो घरेलू मैंने बहुत सारे आपके साथ में शेयर किए हैं जो पेस्टिसाइड हैं, जैसे कि आप लाल मिर्च या हरी मिर्च को और लहसुन को एक साथ पीस करके उसको पानी मिला करके अच्छे से छान करके फिर उसका स्प्रे भी कर सकते हैं, नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं, सोप वाटर के स्प्रे करते हैं, या फिर आप इसकी जगह आप जो नीम की पत्तियाँ होती हैं उसको पानी में उबाल करके उस पानी से भी स्प्रे कर सकते हैं, या फिर नीम की पत्तियों को पीस करके उसको छान करके उसमें पानी मिक्स करके उसका भी स्प्रे कर सकते हैं। तो ये बहुत सारे ऑर्गेनिक स्प्रे मैंने आपके साथ में शेयर किए। अगर आप इन स्प्रे को करते रहेंगे तो कोई भी फंगस वगैरह अटैक नहीं करेगी। अगर आपने ज़्यादा पानी दिया है तो आपके पौधे में फंगस भी अटैक कर सकती है। तो पानी से बच थोड़ा हाथ रोक करके आप इसमें पानी दें और बहुत ही आसान केयर है इसकी, बहुत अच्छा फूल वाला देने वाला पौधा है। आशा करती हूँ आज की जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो इसी टाइप के वीडियो आगे भी देखने के लिए सब्सक्राइब कर ले विद बेल बटन, जिससे कि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिले। जल्दी मिलूंगी आपसे एक नए और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।